हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि सिर्फ आप अपना नेम को डाल करके, अपना नाम को डाल करके अपना आधार नंबर को पा सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको अपने मोबाइल स्क्रीन के ऊपर आ जानी है और क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपको सर्च कर लेनी है यू आई डी, ठीक है। क्या सर्च कीजिएगा तो यू आई डी। जैसे आप इसे सर्च करेंगे इसका पूरा वेबसाइट आपको देखने को मिल जाएगा, U I D A I dot G O V dot in. इसे आपको सर्च कर लेनी है। सर्च करने के बाद दोस्तों जिस भी भाषा के अंदर आप कंफर्टेबल होंगे उस भाषा के साथ में आपको आगे बढ़ जाना है। मैं यहाँ पे दोस्तों इंग्लिश लैंग्वेज को चुन लेता हूँ। उसके बाद आधार कार्ड का ऑफिशियल वेबसाइट का इंटरफेस कुछ इस तरह से आपके स्क्रीन के ऊपर आ जाएगा। आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है और नीचे आने के क्रम में दोस्तों आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है आधार सर्विसेज का, ठीक है। आधार सर्विसेज का आपको ऑप्शन देखने को मिलता है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। और फिर दोस्तों फिर से आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है और नीचे आने के क्रम में एक ऑप्शन आपको देखने को मिलता है रीट्राइव आधार, ठीक है। रीट्राइव आधार आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इसी के ऊपर आपको क्लिक कर लेनी है। चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे क्लिक कर लेता हूँ। उसके बाद कुछ इस तरह से आपके सामने इंटरफेस आ जाएगा। आपको फिर से स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है। यहाँ आपसे पूछ रहा है कि आपको आधार नंबर चाहिए या फिर इनरोलमेंट आईडी चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे चेक बॉक्स में आपको टिक रहने देना है आधार नंबर। एक बार आपको आधार नंबर मिल जाता है तो फिर आधार नंबर की सहायता से आप अपना आधार कार्ड को ईज़िली डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों आपको यहाँ पे अपना नाम डाल देना है, यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। लेकिन आपको ध्यान ये रखना है दोस्तों, आपको वही मोबाइल नंबर डालना है जो कि आपका आधार कार्ड के साथ में रजिस्टर्ड हो, या फिर इसे चाहे तो छोड़ सकते हैं, ईमेल एड्रेस भी डाल सकते हैं, लेकिन आपको वही ईमेल एड्रेस डालना होगा जो कि आधार कार्ड के साथ में रजिस्टर्ड हो, तभी आपका आधार नंबर जो है वो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के अंदर भेजा जाएगा। उसके बाद दोस्तों ये कैप्चा दिया गया है, इस कैप्चा को आपको फिल कर लेना है और यहाँ पे सेंड ओटीपी का बटन दिया गया है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं साथियों, आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर के अंदर एक ओटीपी आ जाता है। उस ओटीपी को आपको यहाँ सबमिट करना पड़ेगा। चलिए दोस्तों मैं यहाँ पे सारा डिटेल को भर लेता हूँ। तो दोस्तों सारा डिटेल मैंने फाइनली यहाँ पे भर लिया है। अब देखिए सेंड ओटीपी का बटन दिया गया है, इसके ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ। दोस्तों फाइनली हमारे मोबाइल नंबर के अंदर ओटीपी भी आ चुका है और मैंने यहाँ पे इंटर ओटीपी के जगह पे ओटीपी भी इंटर कर दिया है। सो दोस्तों आगे सबमिट का बटन दिया गया है, इस सबमिट वाले बटन के ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ। जैसे ही दोस्तों मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, हमारा रजिस्टर मोबाइल नंबर के अंदर आधार नंबर भेज दिया जाता है। चलिए साथियों मैं सबमिट कर लेता हूँ।
देखिए दोस्तों, यहाँ पे भी लिख करके आ जाता है और हमारे mobile number के अंदर एसएमएस भी आ गया है। चलिए मैं आपको एसएमएस भी दिखा देता हूँ। लेकिन देखिए यहाँ पे लिख करके आ रहा है योर आधार नंबर, और यहाँ पे बाकी का जो आठ डिजिट है वो ब्लैंक्स रहेगा और लास्ट का फोर डिजिट आपको देखने को मिल जाता है। और देखिए लिख कर के आ रहा है is sent to your registered mobile number, मतलब आपका जो रजिस्टर्ड mobile number है उस mobile number में भेज दिया गया है आपका आधार नंबर। अब चलिए दोस्तों मैं आपको यहाँ पे आधार नंबर दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों यहाँ पे एसएमएस भी आ चुका है, लिख कर के आ रहा है डियर रेसिडेंट, यहाँ पे आधार नंबर है is your Aadhaar number U I D A I, ठीक है। तो इस तरह से ईजिली दोस्तों आप अपना नाम को डाल करके अपना आधार नंबर को निकाल सकते हैं। इस आधार नंबर की सहायता से फिर आप अपना Aadhar Card को ईजिली download कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर लें। मिलते हैं साथियों अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।